नमस्कार, हिमाचल प्रदेश से आज की ताज़ा और बेहतरीन खबरों में आप सभी का स्वागत है। खबरें आप सभी के साथ साझा करेंगे, उससे पहले आप सभी से एक निवेदन है, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके हिमाचल की हर ताज़ा खबर पाने के लिए अभी सब्सक्राइब जरूर कर दें। हिमाचल प्रदेश में कोरोना संक्रमण का कहर लगातार जारी है। शुक्रवार की बात करें तो हिमाचल प्रदेश में कुल 2940 कोरोना के मामले दर्ज किए गए, वहीं 9 लोगों की मृत्यु भी हुई। हिमाचल प्रदेश में मृत्यु दर में लगातार बढ़ोतरी होती जा रही है। एक्टिव केसेस की बात करें तो अभी हिमाचल प्रदेश में एक्टिव केसेस की संख्या सतारह हज़ार के पार पहुंच चुकी है, जो कि स्वास्थ्य विभाग के साथ साथ सरकार और प्रशासन के लिए भी चिंता का विषय बना हुआ है। इसी बीच हिमाचल प्रदेश में बच्चों के लिए जो है वो नई गाइडलाइंस जारी की गई है। आपको बताते चले कि पाँच वर्ष से कम उम्र वाले बच्चों को जो है वो मास्क ना पहनने की सलाह दी गई है। साथ में कहा गया है कि पाँच वर्ष से कम उम्र के बच्चे अगर मास्क पहनते हैं तो ये, ये उनके लिए घातक सिद्ध हो सकता है। अब वहीं 15 से 18 वर्ष के बच्चों को जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा वैक्सीनेशन करने की भी यहाँ पे जो है वो सलाह दी गई है। तो कुछ इस तरह की गाइडलाइंस जो हिमाचल प्रदेश में जारी की गई है। इसी बीच स्कूल कॉलेज पर आपको बड़ी अपडेट देते हैं। स्कूल कॉलेज से संबंधित आपको बताते चलें कि यूँ तो शिक्षण संस्थानों को जो है वो आगामी जो फरवरी आने वाला है उसमें भी बंद रखने की यहाँ पर तैयारी शिक्षा विभाग कर रहा है, क्योंकि स्वास्थ्य विभाग ने पहले ही कहा है कि फरवरी मध्य तक जो है कोरोना अपने पीक पर होगा। ऐसे में स्कूलों को खोलना जो है वो उचित नहीं होगा, किसी भी तरह का खतरा जो है वो सरकार यहाँ पर मोल नहीं लेना चाहती है, इसलिए जो है वो फरवरी में भी जो स्कूलों को बंद रखा जाएगा। ऐसे में आपको बताते चलें कि अब स्कूलों में जो है वो ऑनलाइन ही परीक्षाएं करवाने की तैयारी में शिक्षा विभाग जुट गया है। हालांकि कॉलेज की बात करें तो कॉलेज पर बहुत सारे सवाल हमसे पूछे जा रहे थे, तो कॉलेज पर आपको बता देते हैं कि कॉलेज में अभी जो है वो ऑफलाइन ही परीक्षाएँ करवाई जाएंगी। कुछ इस तरह का शेड्यूल और साथ में आदेश भी एचपीयू द्वारा जारी किए गए हैं। वहीं पॉलिटेक्निक की बात करें तो पॉलिटेक्निक में जो है वो किसी तरह की अपडेट अभी तक नहीं पहुँची है। हालाँकि यहाँ पर जो है वो इस बार प्रमोशन के जो है वो फेवर में तकनीकी शिक्षा बोर्ड नहीं है, तो ऐसे में आप जो है अपनी परीक्षाओं की तैयारी रखें पॉलिटेक्निक में भी। आईटीआई पर भी अभी तक कोई किसी तरह की कोई अपडेट नहीं आई है, जैसे अपडेट आएगी हम आप तक जो है वो जरूर पहुंचाएंगे। इसके अलावा हिमाचल प्रदेश में आपको बताते चलें कि आगामी जो बजट सत्र होगा उस तक जो है हिमाचल प्रदेश में सभी कर्मचारियों के ट्रांसफ़र पर जो है वो रोक लगा दी गई है। तो अब जो है हिमाचल प्रदेश में फ़िलहाल के लिए जब तक कि बजट सत्र जो है पेश नहीं किया जाता है तब तक जो है वो किसी भी तरह के सरकारी कर्मचारी की जो यहाँ पर और अधिकारी की जो है वो ट्रांसफ़र नहीं होगी। इस तरह के आदेश जो है वो जारी किए गए हैं। इसके अलावा हिमाचल प्रदेश में बात करें तो कर्मचारियों से संबंधित जो आउटसोर्स कर्मचारी हैं या अनुबंध कर्मचारी हैं उनसे संबंधित जो बड़े निर्णय है वो मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर द्वारा जो है 25 जनवरी तक ले लिए जाएंगे। कुछ इस तरह की यहाँ पर जो है बड़ी अपडेट आप लोगों के लिए लेकर आई हैं। तो आउटसोर्स के लिए जो पॉलिसी है आपको हमने पहले बताया था कि जो कैबिनेट की सब कमेटी है उसके द्वारा जो बनाई गई थी पॉलिसी पर जो कार्य किया जा रहा था, अब जो है वो बड़ा फैसला यहाँ पर होने की उम्मीद है। कैबिनेट में जो है ये मामला जाएगा और उसके बाद जो इस पर अंतिम मोहर लगाई जाएगी। वहीं न जो नर्सिंग ट्रेनिंग टीचर है उनकी भर्तियाँ भी जो है वो आउटसोर्स के थ्रू ही करवाने की यहाँ पर तैयारी जो है वो शिक्षा निदेशालय जो है वो कर रहा है। तो ऐसे में जो है यहाँ पर जितने भी एनटीटी यहाँ पर की हुई है, एक वर्ष का कोर्स भी अभी मान्य होगा। तो ऐसे में जो है वो आउटसोर्स के थ्रू ही यहाँ पर भर्तियाँ होंगी या नहीं होंगी, इस पर जो है अंतिम फैसला अब आगे जो शिक्षा विभाग लेगा उसके पर जो है वो निर्भर करेगा। वहीं हिमाचल प्रदेश में शिक्षा राजनीति से संबंधित कुछ ये बड़ी खबरें थी। इसके अलावा हम नौकरियों से संबंधित आपको बता देते हैं कि जो पहले बिजली विभाग में चालक के पदों पर 50 विज्ञप्ति जो है वो जारी की गई थी, अब जो है आपको बताते चले कि ये 50 पदों पर जो विज्ञप्ति जारी की गई थी अब उन पदों को बढ़ाकर जो है वो 100 कर दिया गया है। हालांकि आवेदन की प्रक्रिया जो है वो दोबारा से शुरू नहीं की जाएगी, पहले से ही जो पद यहाँ पर अप्लाई किया था जिन्होंने उनकी ही यहाँ पर भर्तियाँ जो है अब वो यहाँ पर सौ पदों पर की जाएंगी। तो यहाँ पर कुछ इस तरह की बड़ी अपडेट जो है वो नौकरी से संबंधित भी हिमाचल प्रदेश में रही है। और बसों की बात हम कर लेते हैं, एचआरटीसी बसों की बात करें तो आपको बताते चलें कि कोरोना की वजह से जो है हिमाचल प्रदेश में एचआरटीसी के 1100 रूट जो है वो प्रभावित हुए हैं और बहुत सारे रूट्स जो है हिमाचल प्रदेश में एचआरटीसी ने बंद भी कर दिए हैं क्योंकि सवारियां नहीं मिल रही है कोरोना के कारण। जो है जहां पहले भीड़ भाड़ रहती थी एचआरटीसी बसों में, उन्हीं रूट्स पर जो है अब सवारियाँ तक नहीं मिल रही है। इस कारण जो है एचआरटीसी को ये रूट बंद करने पड़े हैं और काफ़ी ज़्यादा दिक्कतों का सामना जो है आम जनता को भी आगे आने वाले दिनों में करना पड़ेगा। और चुनावी वर्ष होने के कारण जो है सरकार किसी भी तरह की नई बंदिशें जो है लगाने के पक्ष में अभी हिमाचल प्रदेश में नहीं है। तो कुछ इस तरह की बड़ी अपडेट हिमाचल प्रदेश में रही है। उम्मीद करता हूं कि आपको ये अपडेट अच्छी लगी होगी। अगर आपकी कोई क्वेरीज है तो मैं कमेंट बॉक्स में जो है जरूर पूछेगा। इसके अलावा चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके जाइएगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय हिमाचल।